तो जब भी हम लोग greatest comic book movies of all time की बात करते हैं तो एक movie ऐसी है जिसका नाम conversation में बार बार pop up करता है The Dark Knight और rightfully so, होना भी चाहिए क्योंकि ना सिर्फ ये best comic book movies में से एक है बट अगर हम cinematic point of view से बात करें तो ये greatest movies of all time में से भी एक consider की जा सकती है एक तरह से हम ये भी खह सकते हैं कि इस movie changed cinema forever अब वो किस तरह से उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं So without further ado Let's do this वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक request future में सी तरह की वीडियो के लिए चैनल को subscribe करो तो सिनेमा की दुनिया पे इस masterpiece का impact चानने के लिए शुरू से शुरू करते हैं इनिशली जब 2005 में Batman Begins रिलीज हुई थी तो उसे direct किया था Christopher Nolan ने Oscar winner Christopher Nolan जो कि finally और deservedly कुछ दिनों पहले ही best director का Oscar जीते हैं तो Christopher Nolan usually एक film बनाते हैं और उसी एक movie में अपनी पूरी story को complete करते हैं और आगे बढ़ जाते हैं मतलब वो अपनी films के sequels नहीं बनाते हैं बट Batman Begins इस मामले में एक exception साबित हुई शुरूआत में इसका भी कोई sequels नहीं आने वाला था और अपने पहले पार्ट में वो इस character को use नहीं कर पाए थे तो अब उनके माइन में ये आता है कि Batman Begins में उन्होंने जो वर्ल्ड create किया है उसमें जोकर का character कैसे play out करेगा तो इसी के बाद The Dark Knight पे काम शुरू हो गया और फाइनली 2008 में ये movie theater में release हुई ये critically और commercially दोनों ही तरह से बहुत हिट रही अब ये वो time था जब superhero movies उतना interest और पैसा generate नहीं कर पाती थी जितना आज के time पे करती है नहीं उन्हें इतना seriously लिया जाता था इस film ने superhero movies का general audience में perception change कर दिया और superhero genre को totally redefine करके रख दिया था दे डाक नाइट से पहले superhero films को ज़्यादा तर light hearted और primarily young audience के लिए targeted रखा जाता था I know 1970s और 80s में Superman, Batman और 2000s में आई X-Men और Spider-Man movies भी audience को काफी पसंद आई थी पर नोलन की film इन films से अलग थी इस film ने हमें एक dark और complex narrative से introduce किया जिसका inspiration था crime dramas और thrillers इसमें superhero's और villains का portrayal साधा realistic और grounded तरीके से हमें शो किया गया जो कि real world based issues और moral dilemma से डील करते हैं तो ये तो बात ही इस film के superhero genre पे impact की अब इसकी critical और commercial success पे बात करते हैं अब इस point पे बहुत कुछ कहने को नहीं है I mean it was successful critics को ये film पसंद आई superhero fans को ये film पसंद आई general audience को ये film पसंद आई इसके लावा box office पे भी इस film ने काफी अच्छी खासी कमाई की और इस सबसे ये point निकलता है कि इस film ने आगे आने वाली superhero films के लिए रास्ता बनाया ताकि future में इस genre की movies को critics और general audience दोनों ही थोड़ा seriously consider करें cinema के important parts में से एक होता है film making और film making पर भी इस movie का काफ़ impact रहा था नोले ने फिल्म को बहुती beautifully फिल्म किया था usually हम superhero movies में आज भी green screen और CGI से बने effects देखते हैं बट इस movie में क्रिस्टोफर नोले ने mostly practical effects का use किया है जिससे इस film का realism और भी ज़्यादा बढ़ जाता है इसके अलावा film की storytelling भी जबरदस्त थी जिस वज़ा से technically इस film में film making में एक नया standard सेट किया इसके अलावा film के कई scenes shoot करने के लिए IMAX cameras का use हुआ था उस time पे IMAX cameras का film में इतना use नहीं होता था ये ज़ादातर nature documentaries में बहुत ही high quality shots दिखाने के लिए use होते थे बट इस film के ऐसे बहुत से sequences हैं जहां IMAX cameras का use हुआ है खास कर कि इसका legendary opening sequence और आज तक इस film का opening sequence easily film history के top 5 opening sequences में से एक है अब इसके बाद इस film का impact देखने को मिला Academy Awards या Oscars पे तो ये दो ways में हुआ एक तो Academy Awards की एक category में जीत कर और दूसरा Academy Awards में best movie के लिए नॉमिनेट तक ना होने की वज़ा से अब मैं समझाता हूं कैसे तो जब ये film Academy Awards में best film के लिए नॉमिनेट तक नहीं हुई तो आसकर्स और Academy का का काफी criticism हुआ जनरल आडियन्स और movie critics दोनों की तरफ से ये criticism काफी widespread था और इस criticism का Academy पे असर भी पड़ा अपनी गलती को सुधारते हुए Academy ने अपने movie nomination वाले सिस्टम में एक चेंज किया अब आगे से आने वाले Academy Awards में best picture के लिए नॉमिनेट होने वाली films का नंबर increase कर लिया गया जिस वज़े से films की एक बड़ी range including superhero movies और लोगों में popular films को भी अब इस आवार्ड में nomination का मौका मिलने वाला था इसके अलावा एक category जिसमें इस film में काम करने वाले actor ने आवार्ड जीता था वो था Oscar for the best actor in supporting role और ऐसा हिस्टरी में पहली बार हुआ था जब किसी comic book based movie में किसी actor को एक Oscar मिला था heat ledger को ये वार्ड जोकर का character प्ले करने के लिए मिला था और आज भी उनकी उस performance को एक benchmark की तरह देखा जाता है और finally अब बात करेंगे इस film की legacy के बारे में इसने अपने पीचे क्या चाप छोड़ी है उसके बारे में दर डाक नाइट का influence बस super hero films तक ही limited नहीं रहा है इसने बहुत से film makers को अपने फिल्म में complex themes और top notch character development को explore करने के लिए inspire किया है दूसरे शब्दों में दर डाक नाइट को काम कर चुके बहुत ही talented actor Timothy Shalomane ने भी ये बात कही थी कि The Dark Knight ही वो movie थी जिसने उन्हें actor बनने के लिए inspire किया तो finally हम कह सकते हैं कि The Dark Knight ने super hero films का perception हमेशा के लिए बदल कर रख दिया हमें ये दिखाया कि super hero movies भी deep philosophical और complex हो सकती हैं box office पे खुब कमाई करते हुए भी critics और audience दोनों को पसंद आ सकती है technically sound और masterpiece हो सकती है जो अपना impact लंबे समय तक आने वाले filmmakers और actors की generation और पूरी film industry पे डाल सकती है in a way हम कह सकते हैं कि The Dark Knight चेंजed cinema forever so that's it for the video future में सी तरह की videos, reviews, movies and series explanations और pop culture related content के लिए channel को subscribe करो see you in the next one